एक दफ़ा का जिक्र है, एक दर्जी अपनी दुकान पर बैठा कपड़े सी रहा था कि अचानक से वहाँ एक हाथी का बच्चा आ गया और अचानक ऊंचा ऊंचा बोलने लगा। दर्जी ने उसको एक रोटी का टुकड़ा दे दिया। वो हाथी हमेशा दर्जी की दुकान पर आता था। एक दिन हाथी आया, लेकिन दर्जी ने उसको रोटी की बजाय सुई चुभा दी। हाथी वहाँ से भाग गया। अगले दिन हाथी फिर आ गया, लेकिन उसकी सूंड कीचड़ से भरी हुई थी और उसने अपनी सूंड से कीचड़ दर्जी के कपड़ों पर फेंक दिया। दर्जी के सारे कपड़े खराब हो गए। दर्जी सर पकड़ कर रोने लग गया। इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है, जैसा करोगे वैसा भरोगे।